हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube चैनल 2020 एजुकेशन में। दोस्तों, यह भूगोल सीरीज का सातवां वीडियो है और इसके पहले छह वीडियो अपलोड हो चुके हैं। अगर आपने उनको नहीं देखा है तो पहले उनको देख लीजिए, सारे वीडियो प्लेलिस्ट में पड़े हुए हैं चैनल पर। और इस भूगोल सीरीज के पहले इतिहास के भी वीडियोस बन चुकी हैं, वो भी पड़ी हुई प्लेलिस्ट में, पहले उनको आप भी उनको भी आप देख लीजिए। लेकिन देखने का मतलब तब बनेगा अगर आप भी सोचते हैं कि अब की बार आप भी यूपी में बीएड में गवर्नमेंट कॉलेज में एक सीट अपने लिए पक्की कर पाएँ, अपने लिए एक सीट का चयन कर पाएँ और आप गवर्नमेंट कॉलेज में बीएड कर पाएँ, तो उसके लिए ये उन लोगों के लिए है ये चीज़, ये क्वेश्चन है। चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। भौगोलिक विचारधाराओं में नवनियतिवाद की विचारधारा का प्रवर्तक कौन है? ये जो विचारधारा है नवनियतिवाद, इसका प्रवर्तक है कौन? पहला ऑप्शन है फ्रेडरिक रैटजेल, दूसरा ऑप्शन है ग्रिफिथ ग्रिफिथ टेलर, तीसरा ऑप्शन है फैब्रे और चौथा ऑप्शन है ब्लांस। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, नियतिवाद का नियतिवाद का प्रवर्तक ग्रिफिथ टेलर है। कौन है? ग्रिफिथ टेलर है नियतिवाद का प्रवर्तक। दोस्तों जो भी क्वेश्चन इसमें सब क्वेश्चन उमदा लेवल के हैं, पेपर में आए हुए क्वेश्चन है, कुछ क्वेश्चन हो वाला आने वाले हैं, इसलिए अच्छी तरह से हर एक क्वेश्चन को आप देखेंगे। चलिए क्वेश्चन नंबर अगला है, रॉकीज, एंडीज, एटलस, हिमालय और आदि किस प्रकार के पर्वत हैं? जो रॉकी पर्वत है, एंडीज है, हिमालय है, एटलस पर्वत है, ये पर्वत किस प्रकार के हैं? मिश्रित पर्वत हैं, दूसरा ऑप्शन है संग्रहित पर्वत हैं या फिर वलित पर्वत हैं, चौथा ऑप्शन है अवरोधी पर्वत हैं। तो ये सभी कैसे पर्वत हैं? वलित पर्वत हैं। Option D correct answer. Rocky, Andes, Atlas, Himalaya ये कैसे पर्वत हैं? वलित पर्वत हैं। क्वेश्चन नंबर अगला है, रेगिस्तानीकरण रेगिस्तानीकरण का खतरा जिस महाद्वीप में सर्वाधिक है वह है। कह रहा है कि किस कौन सा ऐसा महाद्वीप है जिस महाद्वीप में रेगिस्तानी का रेगिस्तानीकरण का खतरा बहुत ज्यादा है। पहला ऑप्शन है दक्षिणी अमेरिका, दूसरा ऑप्शन है एशिया में, तीसरा है अफ्रीका कॉन्टिनेंट, चौथा है यूरोप कॉन्टिनेंट में। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, अफ्रीका महाद्वीप में रेगिस्तानीकरण का सबसे ज्यादा क्या है, खतरा है। चलिए क्वेश्चन नंबर अगला है, जब हिमनद स्थल भाग पर प्रवाहित होकर सागर में विलीन हो जाता है तो विशाल हिमराशि बड़े बड़े टुकड़ों में विभक्त होकर जल में तैरने लगती हैं, इन टुकड़ों को क्या कहते हैं? एक बार समझते हैं क्वेश्चन को। जब हिमनद स्थल भाग पर प्रवाहित होकर सागर में विलीन हो जाता है, कहने का मतलब है जो बर्फ जमती है ना, जब बर्फ धीरे धीरे ग्लेशियर पिघल करके नदी के रूप में हो जाता है, हिमनद के रूप में फैल जाता है ग्लेशियर के रूप में, तो विशाल हिमराशि बड़े बड़े टुकड़ों में विभक्त होकर जल में तैरने लग, लगते हैं, यही ना। तो जो तैर जो बर्फ था वह टूट करके पानी की तरह हो गया है, वो अब तैर रहा है, उन टुकड़ों को हम क्या कहते हैं?
पहला ऑप्शन है ड्राई कांटर, दूसरा ऑप्शन है आइसबर्ग, तीसरा है आइस बॉक्स, चौथा है ice cap. Right answer option number B, iceberg बोलते हैं। क्या बोलते हैं उस टुकड़े को? आइसबर्ग बोलते हैं। <clears throat> अगला क्वेश्चन, भारतीय संघ में केंद्र शासित प्रदेश हैं। भारतीय संघ में कितने केंद्र शासित प्रदेश हैं? पांच है, नौ है, सात है, इन इससे अधिक है। तो इसमें क्या है? नौ आपका right answer option number C है। चलिए क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है, बाढ़ में, बाढ़ के मैदान का निर्माण होता है। बाढ़ के मैदान का निर्माण कैसे होता है? निक्षेपण से होता है। दूसरा ऑप्शन है पार्श्विक पार्श्विक अपरदन से होता है। तीसरा ऑप्शन है अवघर्षण से होता है, या फिर चौथा ऑप्शन है ज्वार पूरक जलधारा से होता है। तो राइट आंसर ऑप्शन नंबर ये है, निक्षेपण से होता है। कैसे होता है बाढ़ बाढ़ के मैदान का निर्माण? निक्षेपण से होता है। ऑप्शन नंबर ये करेक्ट आंसर. नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, निम्न में से किस क्षेत्र में विश्व का सर्वाधिक पशुओं का मांस उत्पादित किया जाता है? सबसे अधिक ये जो एनिमल फ्लैश हैं किस क्षेत्र में उत्पादित किए जाते हैं? Right answer option number B है पंपास क्षेत्र में, अर्जेंटीना में। किसमें? अर्जेंटीना में सबसे अधिक पशुओं की मांस उत्पादित की जाती है। चलिए क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है, टाइफून नामक चक्रवात से निम्नलिखित में से कौन सा क्षेत्र प्रभावित होता है? टाइफून नामक चक्रवात है, इससे कौन सा क्षेत्र अधिक प्रभावित होता है? ऑस्ट्रेलिया, पश्चिमी द्वीप समूह, तीसरा ऑप्शन है चीन सागर, चौथा ऑप्शन है उपरोक्त सभी। Right answer option number C, चीन सागर इससे अधिक प्रभावित होता है। अगला नंबर क्वेश्चन है, सस्य गहनता की दृष्टि से भारत का सबसे समृद्ध राज्य कौन सा है? भारत का सबसे समृद्ध राज्य सस्य गहनता की दृष्टि से पंजाब है। कौन सा है? पंजाब है। चलिए अगला नंबर क्वेश्चन, क्षेत्रफल की दृष्टि से विश्व में भारत का कौन सा स्थान है? सबको पता होगा, बहुत इजी क्वेश्चन है, इसका आंसर आप हमें कमेंट बॉक्स में बताइएगा। अगला देखते हैं क्वेश्चन 161, घोल रंध्र का निर्माण निम्न में से किस प्रक्रम द्वारा होता है? कह रहा कि घोल रंध्र का निर्माण निम्न में से किस प्रक्रम द्वारा होता है? पहला ऑप्शन है बहता हुआ जल यानी कि नदी के कारण या नदी के द्वारा, दूसरा ऑप्शन है भूमिगत जल के द्वारा, तीसरा है पवन के द्वारा, चौथा हिमानी के द्वारा। Right answer option number B, भूमिगत जल के द्वारा घोल रंध्र का निर्माण होता है। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा बादल अत्यधिक तीव्र वर्षा के लिए उत्तरदायी होता है? कह रहा है कि किन बादलों से अधिक वर्षा होती है?
अधिक वर्षा देखिए, पहला ऑप्शन तो कपासी है, दूसरा ऑप्शन है कपासी वर्षी है, तीसरा ऑप्शन है वर्षा स्तरीय है, चौथा ऑप्शन है पच्छाब स्तरीय। Right answer option number C, वर्षा स्तरीय। वर्षा स्तरीय से अधिक वर्षा होती है, वर्षा स्तरीय जो बादल होते हैं उनसे अधिक वर्षा होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एशिया के किस देश की तटरेखा सर्वाधिक लंबी है? एशिया की किस देश की, मतलब एशिया जिसमें हम लोग रहते हैं एशिया में, इसमें कौन सा ऐसा देश है जिस देश की रेखा तटरेखा सबसे लंबी है? इसका देखिए ऑप्शन है चीन, दूसरा इंडोनेशिया, तीसरा भारत, चौथा फिलीपींस। तो right answer option number B Indonesia. Indonesia भी कहाँ है? एशिया में है, और इसकी तटरेखा सभी कंट्री से लॉन्ग लॉन्ग है ये। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, समान ग्रीष्मकालीन तापमान वाले स्थानों को मिलाने वाली रेखा को किस नाम से जाना जाता है? समान तापमान वाली जो रेखा, जो करे समान ग्रीष्मकालीन तापमान वाले स्थानों को मिलाने वाली रेखा आइसो आइसो थे, आइसोथेरे, दूसरा ऑप्शन है आइसोपैच, तीसरा ऑप्शन है आइसो जीरोमीन और चौथा ऑप्शन है isodine. Right answer option number ये है आइसोथेरे। आइसोथेरे क्या करती है? समान ग्रीष्मकालीन तापमान वाले स्थानों को मिलाती है। चलिए अगला क्वेश्चन, भारतीय जलवायु की सबसे महत्वपूर्ण विशेषता कौन सी है? भारतीय जलवायु की सबसे महत्वपूर्ण विशेषता कौन सी है? यहां पर शायद हम ऑप्शन देना भूल गए हैं। चलिए अगला नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन नियमित अथवा ग्रहीण पवन है? नियमित भी है, ग्रहीण पवन भी है। तो राइट राइट आंसर क्या है? ऑप्शन नंबर बी है, व्यापारिक पवन। व्यापारिक पवन कैसी है? नियमित भी है और ग्रहीय भी है। चलिए क्वेश्चन नंबर 67, कैनबरा निम्नलिखित में से कौन से देश की राजधानी है? कैनबरा राजधानी किस देश की है? वो किस देश की राजधानी है? Option number D right answer Australia. पूछेगा ऑस्ट्रेलिया की राजधानी कहाँ है तो क्या बताएंगे? कैनबरा है। या फिर कैनबरा कहाँ की राजधानी है, किस देश की राजधानी है? ऑस्ट्रेलिया की राजधानी है। कहाँ है? कैनबरा में है। चलिए अगला नंबर क्वेश्चन है, डेटम रेखा क्या है? डेटम रेखा क्या है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, वह काल्पनिक रेखा है, रेखा एवं क्षैतिज रेखा जिसके संदर्भ में किसी स्थान की ऊंचाई या गहराई को मापा जाता है, उसे कहते हैं डेटम रेखा। चलिए अगला नंबर क्वेश्चन, सरदार सरोवर बांध परियोजना के विरोध का सर्वाधिक महत्वपूर्ण कारण। सरदार सरोवर बांध परियोजना का विरोध हुआ था, उसका महत्वपूर्ण विरोध का कारण क्या था? उसके सर्वाधिक महत्वपूर्ण कारण क्या थे? इसका देखिए पहला ऑप्शन है पारिस्थितिक असंतुलन, दूसरा ऑप्शन है भूकंप, तीसरा विस्थापन एवं पुनर्वास, चौथा ऑप्शन है सुरक्षा। Right answer option number C, विस्थापन एवं पुनर्वास। ये क्या था? यह महत्वपूर्ण कारण था।
Question number one one seventy, पृथ्वी की उत्पत्ति से संबंधित नवीनतम सिद्धांत हैं। पृथ्वी की उत्पत्ति से संबंधित सबसे नया सिद्धांत कौन सा है? सबसे नया सिद्धांत देखिए यहाँ पर ऑप्शन देखते हैं पहले, ज्वारीय सिद्धांत, दूसरा ऑप्शन है निहारिका सिद्धांत, तीसरा है सुपरनोवा सिद्धांत, चौथा है बिग बैंग सिद्धांत। Right answer option number D, big bang सिद्धांत जो है सबसे नया सिद्धांत है पृथ्वी की उत्पत्ति के संबंध में। अगला क्वेश्चन है, क्वार्टजाइन, क्वार्टजाइट कायांतरित होता है। क्वार्टजाइट कायांतरित होता है कहाँ होता है? बलुआ पत्थर से। कहाँ से? बलुआ पत्थर। चलिए अगला नंबर क्वेश्चन 172, ऊर्जा संरक्षण का आशय है किससे है? ऊर्जा संरक्षण का आशय जो है ना, वो ऊर्जा का ना तो सृजन हो सकता है और ना ही ऊर्जा का विनाश हो सकता है। ऊर्जा का विनाश तो हो सकता है यार, लेकिन देखिए यहाँ, हाँ, ऊर्जा का ना तो सृजन हो सकता है और ना ही इसे नष्ट किया जा सकता है। ऊर्जा बस केवल एक दूसरे में ट्रांसफर होती है। <clears throat> चलिए अगला क्वेश्चन है, हाइड्रोफाइट है। हाइड्रोफाइट क्या है? तो हाइड्रोफाइट ना एक जलीय पौधा है। क्या है? हाइड्रोफाइट एक जलीय पौधा है। ऑप्शन का इसका राइट भी हो जाएगा आंसर। चलिए अगला नंबर क्वेश्चन, विश्व की सबसे गहरी झील कौन सी है? कैस्पियन सागर, दूसरा सुपीरियर झील, तीसरा मृत सागर, चौथा बैकाल झील। Right answer option number D, Baikal झील विश्व की सबसे गहरी झील है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किस ज्वालामुखी को भूमध्य सागर की, निम्नलिखित में से किस, हाँ, निम्नलिखित में से किस ज्वालामुखी को भूमध्य सागर का प्रकाश स्तंभ कहा जाता है? किस ज्वालामुखी को भूमध्य सागर का प्रकाश स्तंभ कहा जाता है? Right answer option number B है, स्ट्राम्बोली। स्ट्राम्बोली ज्वालामुखी को भूमध्य सागर का प्रकाश कहा जाता है। चलिए क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है और यही लास्ट क्वेश्चन इस वीडियो का है दोस्तों। निम्नलिखित में से किसकी गणना नकदी फसल के अंतर्गत की जाती है? पहला है कपास, दूसरा चाय, तीसरा जूट, चौथा ए सभी। राइट आंसर ए सभी, डी। कपास, चाय और जूट कैसी हैं? ये सभी नकदी फसल के अंतर्गत आती हैं। दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।